Hello students, welcome to Krishna Edu Mantra. दोस्तों, आज जो आपको इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, आपको पहले पता होगा, हम अपने चैनल कृष्णा एडु मंत्रा के माध्यम से आपको बता चुके थे कि आईटीआई का फॉर्म आ चुका है। वो आपको जुलाई पाँच तारीख को आ गया था और उसका लास्ट डेट आपको अगस्त पाँच है, यानी पाँच जुलाई 2021 को फॉर्म आया था और पाँच अगस्त 2021 को लास्ट डेट है। That means आपको पाँच सात दो हज़ार इक्कीस को फॉर्म आया और पाँच आठ दो हज़ार इक्कीस का लास्ट डेट है रजिस्ट्रेशन का, यानी ITI industrial training institute competitive admission test 2021 की बात कर रहे हैं। इसमें आपको आईटीआई सी ए टी ए 2021 में दो टाइप का एग्जाम, मतलब आपको एंट्रेंस टेस्ट होगा दो टाइप के लिए, यानी एक साल का एग्जाम के लिए 2021 से 22 के लिए और 2021 से 23 के लिए। यानी ये आईटीआई जो होता है दो टाइप के सर्टिफिकेट कोर्स होता है, that means one वर्षीय और टू वर्षीय, यानी एक साल के लिए और दो साल के लिए। ठीक, इसको जो एग्जाम कंडक्ट करता है बिहार संयुक्त प्रवेश परीक्षा पार्षद यानी बीसीईसी बिहार सरकार द्वारा कंडक्ट किया जाता है। इसका जो डिटेल्स आपको हम आपको बता देते हैं क्या क्या होना चाहिए। ठीक, सबसे पहले आपको सर्टिफिकेट होना चाहिए पासिंग किसके लिए, मार्कशीट होना चाहिए, एडमिट कार्ड होना चाहिए टेंथ की और इक्विवेलेंट, यानी टेंथ यानी बिहार बोर्ड से पास, यानी किसी अदर बोर्ड से पास है, चाहे आप सीबीएसई से पास है, किसी मतलब एफिलिएशन एफिलिएटेड बोर्ड से आपको पास होना कंपलसरी है। ठीक, उसके बाद जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए, इनकम होना चाहिए, कैरेक्टर होना चाहिए, उसके बाद फोटोग्राफ्स, एप्लीकेशन, बिहार का मूल निवासी आप फॉर्म भर सकता है, यानी आप रिफ्यूजी है, that mean शरणार्थी है कहीं से, से अगर बिहार में, तब पर भी आप फॉर्म भर सकते हैं। ठीक, उसके बाद आपका जो विवरण है क्या क्या मतलब चाहिए, उसके किस किस कोटा के अकॉर्डिंग आपको सीट मिलेगा वो दिया हुआ है। ठीक, आधार कार्ड जो कंप्लीट चाहिए, यानी to furnish the where whenever applicable, यानी आवश्यकता अनुसार उपलब्ध कराया गया है। ठीक, वो जो जरूरत है। ठीक, इसके लिए आपको आईटीआई यानी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान प्रतियोगिता प्रवेश परीक्षा के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो जरूरी है। ठीक, आपको संस्थान एवं संबंधित जिला दिया गया है। ठीक, उस जिस जिला में आपके हर जिला में कम से कम पांच या चार आपके पास आईटीआई कॉलेज है। ठीक, उसके बाद होना चाहिए कि आप बिहार के मूल निवासी है, फिजिकल होना ठीक होना चाहिए, आयु आपके कम से कम एक आठ दो हज़ार इक्कीस तक चौदह वर्ष की होना चाहिए मिनिमम। मैक्सिमम आयु के लिए कोई दिक्कत नहीं है, मिनिमम ही है, ये न्यूनतम आयु सीमा है आपको चौदह वर्ष, मैक्सिमम के लिए कोई दिक्कत नहीं है। तिथि न्यूनतम वर्ष सत्रह वर्ष अनिवार्य किया गया है। मैकेनिकल मोटर व्हीकल यानी दो ब्रांच के लिए स्पेशल ये दो दिया हुआ है, सत्रह वर्ष होना चाहिए। ठीक, नामांकन हेतु जिला का चयन प्रत्यय, अच्छा उम्मीदवार जो है एक ही जिला को औद्योगिक संस्थान यानी आईटीआई कॉलेज है उसको आवेदन दे सकता है एक जिला के लिए। ठीक, आप अपने जिला में दीजिए, सबसे बेस्ट होता है कि आप अपने जिला है, घर से आप नियरेस्ट रहते हैं, यानी आप जिस अनुमंडल यानी सब डिवीजन में है उसमें भी कॉलेज है, जिस आपके आसपास जो कॉलेज है उसमें एडमिशन लीजिए ताकि आप घर से बढ़िया से क्लास व्लास कर सके, ठीक। उसके बाद जो आवासीय होना चाहिए बिहार का, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं। अच्छा, रिजर्वेशन का जो है बिहार में जो जनरल रिजर्वेशन होता है आपको किस कास्ट के लिए, शेड्यूल कास्ट के लिए यानी सोलह परसेंट, शेड्यूल ट्राइब के लिए एक परसेंट, ईबीसी के लिए अठारह परसेंट और पिछड़ा वर्ग के लिए बारह परसेंट, महिला के लिए तीन परसेंट और इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लास के लिए यानी आर्थिक रूप से कमजोर के लिए दस परसेंट और बाकी चालीस परसेंट अनरिजर्व होता है, ठीक। ऑनलाइन आवेदन का प्रक्रिया जो होता है वो कैटेगोरिकली आप बांट सक मतलब फॉर्म भर सकते हैं, ज़्यादा डिटेल्स आप देख सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा जानकारी लेना है तो BCEC के साइट पे जाइए और वहाँ पे लेफ्ट साइड में प्रोस्पेक्टस है और फॉर्म भरने का राइट साइड में आपको फॉर्म भरने का नोटिफिकेशन है, दोनों आप वहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। दिव्यांग दिव्यांग के लिए यानी जो फिजिकल हैंडीकैप है उसके लिए पाँच परसेंट का सीट रिजर्व किया गया है, पाँच परसेंट का सीट रिजर्व किया गया है, ठीक। उसके बाद जो आपको सब्जेक्ट होगा, जैसे फोटो कैसा होना चाहिए, परमानेंट मतलब बढ़िया, सॉरी परमानेंट होना चाहिए, permanent of loss of limit, दिव्यांग कोटा के लिए जो आपको जो सर्टिफिकेट है वो कंपलसरी है, ठीक। उसका आपको सब्जेक्ट जो होगा, परीक्षा कैसा होगा, प्रश्न पत्र तो हिंदी और इंग्लिश दोनों में मीडियम में होगा और अवधि दो घंटा पंद्रह मिनट का होगा, तीन सौ पूर्णांक का। गणित में पचास नंबर, माध्यमिक का स्तर का होगा, मतलब टेंथ लेवल का क्वेश्चन होगा आपका। सामान्य विज्ञान का आपका पचास क्वेश्चन, सामान्य विज्ञान का मतलब आपको पचास क्वेश्चन होगा। ये तीनों मिला के डेढ़ सौ क्वेश्चन होगा, दो घंटा पंद्रह मिनट का परीक्षा होगा और तीन सौ मार्क्स का होगा। अच्छा, ये बात ध्यान रखना है कि आपको यहाँ निगेटिव मार्किंग नहीं है। देखो यहाँ पे लिखा है गलत उत्तर के लिए अंक कटौती नहीं होगी, यानी निगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक। मेधा सूची कैसे बनेगा आप पास कीजिएगा तो उसके लिए कोई जरूरत नहीं है। एडमिशन फॉर्म भरने का जो तरीका है आपको, अच्छा इसमें आईटीआई के लिए शुल्क है जो आपको पहले फॉर्म जाइए यहाँ पे देखिए मेन आपको बता रहे थे, वेबसाइट पे जाइए B C E C board dot Bihar dot gov dot in से, ठीक, वहाँ पे डाउनलोड कीजिए इस प्रोस्पेक्टस को, हम वहीं से डाउनलोड करके आपको बता रहे हैं, ठीक। स्टेप फर्स्ट में आपको रजिस्ट्रेशन कीजिए, जो आपको डिटेल्स मांग रहा है वो दीजिए। स्टेप सेकंड में यहाँ पे दिया हुआ है आपको, ठीक, पर्सनल इंफॉर्मेशन दीजिए। स्टेप थर्ड में अपलोड कीजिए फोटो और सिग्नेचर। स्टेप फोर्थ में आप एजुकेशनल इन्फॉर्मेशन दीजिए। स्टेप फाइव में जो आपको प्रीव्यू योर एप्लीकेशन देख सकते हैं आप, ठीक। उसके बाद सिक्स में आप पेमेंट कर दीजिए फी का, और पेमेंट दो माध्यम से कर सकते हैं, बैंक चालान के माध्यम से और ऑनलाइन माध्यम से। अच्छा, आपको फॉर्म कितना देना है, जो व्यक्ति अभ्यर्थी आप सामान्य वर्ग, पिछड़ा वर्ग या अत्यंत पिछड़ा वर्ग से है, वो आपको आप आराम से सात सौ पचास रुपये आपको देना होगा, ठीक। लेकिन जो अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति से है वो सौ रुपया, ठीक।
और जो विकलांग है, डिसेबल है, उसके लिए चार सौ पचास रुपया फॉर्म देना होगा। सेवन्थ स्टेप में आप डाउनलोड कीजिए फॉर्म को, आप अपने सुरक्षित रख लीजिए। ठीक, जो डेट इन्फॉर्मेशन है, मेन डेट देखो, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का डेट हम पहले बता चुके हैं कि पाँच सात दो हज़ार इक्कीस को स्टार्ट हो गया फॉर्म भरना। लास्ट डेट जो है आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का पाँच आठ दो हज़ार इक्कीस को है। ठीक, आप पेमेंट कर सकते हो सात आठ दो हज़ार इक्कीस तक। उसके बाद आप ऑनलाइन एडिटिंग फॉर्म का कुछ अगर गलत हो गया तो आप उसको सुधार करना चाहते हो तो उसका दस आठ दो हज़ार इक्कीस से बारह आठ दो हज़ार इक्कीस तक। आपका एडमिट कार्ड जो इशू होगा अकॉर्डिंग टू परीक्षा का डेट जैसे आएगा आपको इन्फॉर्मेशन दे दिया जाएगा। ठीक, प्रोस्पेक्टस का ऐसे आपको पेपर में सभी में निकलता है फॉर्म। ठीक, प्रपोज ऑफ एग्जाम आपको इन्फॉर्मेशन दिया जाएगा कि कब एग्जाम होगा। इसके बाद आपको फॉर्म कैसा होना चाहिए, फोटो कैसा होना चाहिए, इस सब के बारे में डिटेल्स है, नाम पता। अगर आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो बार बार बता रही, जो प्रोस्पेक्टस से आपको जो हम दिखा रहे हैं वो आप आराम से BCEC के साइट पे जाके डाउनलोड कर सकते हैं। जो आप कैटेगरी है उस कैटेगरी से मतलब कोड भरना रहता है, जनरल से है, ओबीसी से है, एस टी एस सी है, जो भी आप जिससे है आप फॉर्म भर सकते हैं। ठीक, इसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। ठीक, मेन है दिव्यांग कोटा के लिए आप है तो आरक्षण का लाभ लेना चाहते हैं तो यस और नो में भरिए। ठीक, बाकी डिटेल्स आप फॉर्म भर सकते हैं। जन्म तिथि, अच्छा मेल है फीमेल है, आवासीय कहाँ का है, आपको ये फॉर्म भरना है, किस जिला का है उस जिला का कोड भरना है, उसका जाति प्रमाण पत्र, आवासीय प्रमाण पत्र, एडमिट कार्ड। आपको बार बार बता रहे हैं कि आपको ज़्यादा जानकारी है। अच्छा, एडमिट कार्ड जो आपको आएगा website B C E C board dot Bihar dot gov dot in पर जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक, उसके बाद आपको जो मेन चीज़ हम बताना चाह रहे हैं, एड, एड, अगर पास कर जाते डिस्ट्रिक्ट वाइज कौन जिला में कितना कॉलेज है और उस कॉलेज में कितना सीट है वो आपको हम बता देते हैं। देखो पटना डिस्ट्रिक्ट में कितना कॉलेज है, देखो पाँच, उसके बाद कितना है भोजपुर में तीन, बक्सर में दो, रोहतास में, जो आप जिस जिला से आप देखिए हर जिला में आपको चार पांच कॉलेज मिल जाएगा। गया में देखो चार, नवादा में तीन, औरंगाबाद में तीन, अरवल में दो, जहानाबाद में दो, सारण में दो, दो चार, दो छः, गोपालगंज में दो, वैशाली में तीन, मुजफ्फरपुर में तीन, सीतामढ़ी में तीन, शिवहर में एक, ईस्ट चंपारण में देखो कितना है तीन, तीन छः दो आठ नौ, जितना भी है दस के आसपास। दरभंगा में आपको कितना है एक दो तीन, तीन है। समस्तीपुर में देखो तीन है, मधुबनी में एक दो तीन चार पाँच छः, छः I T मतलब मतलब I T I college है। आप मधुबनी में देख सकते हो कहाँ कहाँ है, घोघरडीहा है, बिस्पी है, बेनीपट्टी है, जयनगर है, झंझारपुर है, मधुबनी सदर है, सहरसा में है एक, मधेपुरा में है एक, मधेपुरा में दो, सहरसा में दो, सुपौल में चार, पूर्णिया में, जिस डिस्ट्रिक्ट के आप देखना चाहते हो आप पॉज करके उसको देख सकते हो। उसके बाद आपको वुमेन्स पॉलिटेक्निक दिया हुआ है, महिला पॉलिटेक्निक जो है आपको इसका भी इंफॉर्मेशन दिया कि किस किस डिस्ट्रिक्ट में महिला पॉलिटेक्निक है, जब आप देख लो। ठीक, उसके बाद सीट दिया हुआ है किस कॉलेज में कितना सीट है। थोड़ा इसमें आपको बहुत डिटेल्स से नहीं दिख रहा है, ब्रांच वाइज दिया हो, पटना डिस्ट्रिक्ट में कितना सीट है आपको नौ सौ अड़तीस टोटल है, किस किस डिस्ट्रिक्ट में कितना कितना सीट है देखो आपको दिखा देगा। कॉलेज वाइज ये सीट डिटेल्स है, ठीक। आप सभी कॉलेज को देख सकते हो पूरा डिटेल्स। आप टोटल सीट आपको हम लास्ट में दिखा देते हैं, आप जिस डिस्ट्रिक्ट में है उस डिस्ट्रिक्ट के अगर आप ज़्यादा डिटेल्स इस कॉलेज को डिटेल्स से देखना चाहते हैं, आप किस जिला में है, तो उसका आप प्रोस्पेक्टस डाउनलोड कीजिए और वहाँ से आप देख सकते हैं। बीसीसी के साइट पे आप जा सकते हैं। टोटल सीट जा देखो कहाँ पे है, ठीक। टोटल सीट पे हम एक डायरेक्ट आते हैं, ठीक।
पहले तुम भेजो उसके बाद।
देखो टोटल सीट जो आपको है, ये टोटल सीट ये है आपका, ठीक। या देखो पच्चीस हजार चार सौ चौंसठ और ये कर, मतलब कोटा से सीट है और ये भी कोटा से, तो यानी टोटल आपको अप्रॉक्स पच्चीस हजार चार सौ चौंसठ यानी टोटल आपको तीस हजार के आसपास सीट है। टोटल सीट आपका जो है तीस हजार के आसपास है पूरे आईटीआई में, ठीक। पूरे आईटी में तीस हजार के आसपास सीट है। पूरे बिहार में आपको जो टोटल कॉलेज है आपके पास लगभग होगा एक सौ बारह तो आपको जनरल कॉलेज है, उसके बाद वुमेन्स पॉलिटेक्निक कॉलेज है, यानी अप्रॉक्स आपके पास एक सौ पच्चीस तीस कॉलेज है, ठीक। तो आप उसको देख सकते हैं, यानी हर अनुमंडल में एक कॉलेज मिनिमम है, हर अनुमंडल में यानी सब डिवीजन में एक सौ एक कॉलेज तो कंफर्म है। कहीं कहीं ब्लॉक लेवल पे है तो वहाँ ब्लॉक पे भी एडमिशन है, मतलब मिनिमम आपको एक सौ बीस प्लस कॉलेज है पूरे बिहार में। टोटल सीट आपको पच्चीस हजार प्लस है, ठीक। आप इसको देख सकते हैं और फॉर्म भरिए और इंट्रेंस टेस्ट दीजिए। आपको सब्जेक्ट बता ही दिए हैं कि फिजिक्स, साइंस, मैथ्स और सामान्य विज्ञान रहता है आपको टेंथ लेवल पर। बाकी आप कुछ ज़्यादा डिटेल्स आपको जानकारी लेना है तो बीसीसी के साइट पे जाके आप देख सकते हैं, ठीक। आपको टोटल मॉडल है ये, जाति, कास्ट, अन्य क्या होना चाहिए, अदर बैकवर्ड कास्ट के डेट मेन इंपॉर्टेंट है कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का डेट आपको बता चुके थे कि पाँच सात को स्टार्ट हो गया है। लास्ट डेट है जो क्लोजिंग का आपको पाँच आठ तक, उसके बाद पेमेंट का सात तारीख तक। ऑनलाइन आप एडिटिंग करना चाहते हैं यानी कुछ बदलाव करना चाहते हैं तो दस और ग्यारह के बीच में कर सकते हैं। और डेट अभी आया नहीं है एग्जाम का, इसलिए आपको कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। Thank you so much, have a nice day. अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगे तो अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो thank you so much, have a nice day, bye.